राज्य सरकार ने भी यह फैसला किया है कि हम 3 महीने का राशन निःशुल्क देंगे अपने गरीब बहनों और भाइयों को, और बाद में गरीब कल्याण योजना के अंतर्गत माननीय प्रधानमंत्री जी ने भी 2 महीने का राशन निःशुल्क देने का फैसला किया। अब ये 2 महीने तो एक व्यक्ति को 10-10 किलो मिलेगा। अंत्योदय परिवार अगर छोड़ दिए जाएं उनका अलग है, लेकिन सामान्य तौर पे जो हमारे राशन कार्डधारी है तो ये एक व्यक्ति को 10 किलो के हिसाब से मिलेगा। और हमारा चूंकि 1 महीने और 3 महीने तक निःशुल्क मिलेगा, इसकी व्यवस्था परफेक्ट होना बहुत ज़रूरी है। और चूंकि अभी गरीबों को राशन की आवश्यकता है, कोरोना कर्फ्यू के कारण शहरों में भी गरीब के पास दिक्कत है और ग्रामीण क्षेत्रों में यद्यपि कई काम मनरेगा से लेकर बाकी चल रहे हैं, लेकिन फिर भी हमको समय पे ये गेहूं या जो राशन पहुंचाना है, गेहूं चावल, वो पहुंचाना ही है। तो आज उसको पहुंचाने की क्या व्यवस्था बनी है, कैसे हम पहुंचाएंगे, हमारे सामने एक दिक्कत ये भी है कि कोरोना कर्फ्यू लगा हुआ है, संक्रमण ना फैले, लाइन ना लगे, स्मूथली राशन बढ़ जाए, इसका इंतजाम भी हमें करना पड़ेगा। इसके लिए आवश्यक व्यवस्थाएं, उठाओ राशन की दुकानों पर राशन पहुंचना, कई तरह के प्रयत्न हमको करने और तुरंत करने हैं। तो पहले जैसी हमने छूट दी थी वैसी अभी भी ये छूट हमको देना पड़ेगा। क्या होम डिलीवरी का कोई उपाय कुछ स्थानों पर हो सकता है, उस पर भी विचार करें। अभी जो तैयारी है वो बताएं, फिर हम लोग चर्चा करेंगे।